CA Exam को देखिए अभी जो है सिर्फ टू मंथ बचे हैं एंड ये टू मंथ ही ना डिसाइड करेंगे कि आप लोग जो है पास हो गए कि नहीं। पहले आप लोग ने क्या पढ़ा क्या नहीं वो जो इतना मैटर नहीं करेगा, लेकिन अभी अगर आप लोग जो है अच्छे से पढ़ लेते हो ना एंड मैं जो बातें बताने वाला हूँ ना वो जो है आप लोग फॉलो कर लेते हो ना तो I can guarantee you आप लोग जो है पास हो सकते हो। लेकिन ना आप लोग ऐसा बोलोगे कि हमारे पास तो जो है बहुत कम टाइम है, कैसे क्लियर होगा टू मंथ में। तो let me tell you this, बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं कि जिनका ना टू मंथ में वो लोग जो है बहुत अच्छे से पढ़ाई करके जो है क्लियर किए हैं, तो ऐसा नहीं कि नहीं हो सकता। लेकिन ना ये जो है बहुत सिंपल है कि the more time you have the more time you waste. मतलब जितना आप लोग के पास ना आइडल टाइम ज़्यादा होता है ना, आप लोग जो है अपना टाइम वेस्ट ज़्यादा करते हो। आप लोग जो है कुछ भी चीज़ें जो है कर लगते हो, आप लोग को ऐसा लगता है कि चलो आज ये चीज़ें कर लेता हूँ, हमारे पास टाइम तो है ही, तो वैसे ना आप लोग जो है अपनी स्टडी को जो है डिले कर लेते हो। तो आप लोग जो है फोकस करके हंड्रेड परसेंट अपना देते हो ना तो आप लोग जो है क्लियर कर सकते हो। लेकिन ना इसके लिए जो है एक बहुत जो है इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप लोग ना कंसिस्टेंसी जो है मेंटेन करनी पड़ेगी। आप लोग जो है ऐसा नहीं कर सकते कि बहुत सारा जो है ब्रेक ले लो, आप लोग ना कंसिस्टेंटली आप लोग को जो है पढ़ना पड़ेगा। आप लोग को ना टेन टू ट्वेल्व आवर्स जो है इफेक्टिव स्टडी जो है डेली पढ़ना पड़ेगा। आप लोग मान लो कोई अगर डे अच्छा नहीं भी होता है फिर भी ना आप लोग जो है एट आवर्स पढ़ लेना, लेकिन ना देखिए आप लोग को ना कंसिस्टेंसी जो है मेंटेन करनी है। कोई भी देखिए आप लोग को जो है अभी रैंडम चीज़ें नहीं करनी है, पूरा जो है स्ट्रक्चर शेड्यूल होना चाहिए कि ये जो चीज़ मुझे जो है करनी है। आप लोग जो है कब उठ रहे हो, कितने बजे जो है पढ़ाई कर रहे हो, वो सारी चीज़ें ना आप लोग का स्ट्रक्चर होना चाहिए। आप लोग का हर एक दिन ना कुछ ना कुछ जो है वैल्यू ऐड होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप लोग जो है एक दिन ब्रेक ले लो एंड फिर जो है पढ़ने लग जाओ। आप लोग का ना डेली जो है कुछ ना कुछ जो है अपना स्टडी आउटपुट जो है निकालना है। तो अभी देखिए मैं आप लोग को जो है टू मंथ का जो है प्लान बता देता हूँ। इससे पहले देखिए बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हो गए कि जो है एग्जाम पोस्टपोनमेंट का सोच रहे हैं कि पोस्टपोन होगा कि नहीं। तो देखिए मैं आप लोग को बता देता हूँ, अगर पोस्टपोन हो भी गया ना तो भी देखिए बहुत सारे स्टूडेंट्स ना ऐसे होंगे कि वो लोग जो है टाइम वेस्ट ही करेंगे, वो जो है कुछ भी इसका जो यूटिलाइज नहीं करेंगे। तो अभी ना आप लोग जो है मान के चलो कि एग्जाम पोस्टपोन नहीं होगा, जो भी करंट शेड्यूल है ना इसके हिसाब से ही देखिए प्रिपरेशन करो। अगर देखिए पोस्टपोन हो भी गया तो आप लोग को ना ज़्यादा टाइम मिलेगा, इन इसमें आप लोग जो है रिवाइज कर सकते हो। लेकिन ना अभी आप लोग को जो करंट शेड्यूल है ना इसके हिसाब से ही देखिए प्रिपेयर करना है। तो देखिए ओवरऑल मैं आप लोग को बताऊँ ना तो जो मार्च मंथ है ना इसमें ना आप लोग को जो है डिटेल में जो है स्टडी करना है। आप लोग को एक एक चीज़ ना अभी आप लोग जो है अच्छे से कर सकते हो। अगर आप लोग यूट्यूब रिवीजन देखना है तो वो भी देख लेना, क्वेश्चन देख लेना। लेकिन ना फिर ऐसा मत करना कि लास्ट के दिनों में ना आप लोग जो यूट्यूब वगैरह देखो। मैंने देखा है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है क्वेश्चन वगैरह भी यूट्यूब से अभी जो है लास्ट तक देखते रहते हैं, तो उससे ना आप लोग जो है एग्जाम में फिर जो है वो सॉल्व नहीं कर पाते। पूरा जो है स्पून फीडिंग ऐसे मत करने लगना। आप लोग अपनी बुक में जो है लिख लेना कि जो भी आप लोग को समझना है। मार्च में ना देखिए आप लोग जो ये कर सकते हो। फिर देखिए अप्रैल में ना आप लोग को अपनी जो नोट्स होगी ना वही जो है सिर्फ रिवाइज करना है। इसमें देखिए यूट्यूब रिविजन वीडियो इतना मत देखना। तो अभी देखिए सिंगल ग्रुप वाले स्टूडेंट का बताता हूँ आप लोग का क्या प्लानिंग रहना चाहिए। तो आपके पास तो देखिए अभी जो है सिर्फ तीन सब्जेक्ट है, तो इसमें देखिए मार्च मंथ तो ना आप लोग जो है अच्छे से एक बार जो है सिलेबस को कंप्लीट कर लेना। इसमें जो है टेन डे पर सब्जेक्ट दे देना। लेकिन ना इसमें देखिए डिटेल में आप लोग को पढ़ाई करना है, जो भी आप लोग को मार्किंग वगैरह करना है वो सारी चीज़ें ना आप लोग को जो यहाँ पे करना है। फिर देखिए अप्रैल एटीन तक ना आप लोग को फिर से एक बार जो है रिवाइज करना है, आप लोग को सिक्स डे जो है एक सब्जेक्ट को जो है देना है। फिर देखिए जो लास्ट के एग्जाम के थर्टीन डेज बचेंगे ना, इसमें देखिए जो बाकी के जो सेकंड एंड थर्ड पेपर है ना, इसमें देखिए फोर डेज आप लोग को देना है। एंड बाकी जो फाइव डे बचेंगे ना, इसमें जो भी आप लोग का फर्स्ट पेपर होगा ना वो आप लोग को जो है कंप्लीट करना है। तो आप लोग ना ऐसे जो है Single Group का जो है प्लानिंग कर सकते हैं। एंड देखिए जिसका भी जो है एग्जाम्पशन होगा ना तो उनके पास तो जो है ज्यादा टाइम है, तो आप लोग जो ये शेड्यूल को ना आप लोग जो है अल्टर भी कर सकते हो, ऐसा नहीं कि यही जो है फॉलो करना है। एंड बाकी जो भी लोग जो है सिर्फ ग्रुप टू अपीयर कर रहे हैं ना, तो इनके पास तो देखिए एक्स्ट्रा जो है सिक्स डे है, तो आप लोग जो है अपना जो है ज़्यादा टाइम दे सकते हो रिवीजन में। तो अभी देखिए बोथ ग्रुप वाले स्टूडेंट का जो है क्या प्लानिंग रहना चाहिए, आप लोग को ना फिफ्थ अप्रैल जो है टारगेट करना है कि यहाँ तक ना आप लोग को जो एक बार अच्छे से सिलेबस को जो है कवर करना है। फिर जो बाकी के ट्वेंटी सिक्स डे बचेंगे ना, इसमें आप लोग को क्या करना है, जो फर्स्ट सब्जेक्ट है ना इसके अलावा जो भी बाकी के सब्जेक्ट है ना फाइव, उसको जो है फोर फोर डे जो है अलॉट करना है, उसको जो है कंप्लीट करना है। एंड जो फर्स्ट पेपर होगा ना उसमें देखिए आप लोग को जो है फाइव डे देना है, जो एग्जाम के पहले आप लोग के पास टाइम होता है ना उसमें। एंड इसमें आप लोग के पास जो है एक्स्ट्रा वन डे बफर रहेगा, तो आप लोग ना इसमें जो भी आप लोग का बैकलॉग रहे ना वो जो है कंप्लीट कर सकते हो। तो ऐसे ग्रुप टू वाले जो है कर लेना। आप लोग का देखिए अभी जो है क्या स्टडी अप्रोच रहना चाहिए, आप लोग को देखिए कंसेप्ट एंड क्वेश्चन जो है दोनों करना है। आप लोग जो है मेनली ट्राई करना है कि जो कंसेप्ट है ना इसमें जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो है कंसाइज करो, जो भी आप लोग को लगे ना कि क्वेश्चन में ये एडजस्टमेंट जो है इंपॉर्टेंट है तो वो सारी चीज़ें ना आप लोग जो है कंसेप्ट पे लिख लेना, जिससे ना आप लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो है क्वेश्चन नहीं करने लगेंगे। एंड बाकी जो भी क्वेश्चन हो गए ना उसमें आप लोग जो है स्टार मार्किंग कर लेना। एंड उसमें ऐसा मत करना कि पूरा का पूरा क्वेश्चन आप लोग को देखना है, आप लोग मार्क कर लेना कि जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है यही मुझे जो है लास्ट में देखना है। एंड आप लोग ना ये भी जो है डिसाइड कर सकते हो कि क्या सीक्वेंस में मुझे जो है लास्ट में पढ़ाई करनी है। आप लोग ना अभी जो है आप लोग का प्लानिंग रहना चाहिए कि जो लास्ट डे है ना उसमें आप लोग को जो है कैसे पढ़ाई करना है, उसकी ना आप लोग को जो है पूरी अपनी जो है मार्किंग होनी चाहिए। तो ये ना आप लोग का जो है पूरा स्टडी अप्रोच रहना चाहिए। एंड बाकी देखिए और चीज़ें मैं बताता हूँ, आप लोग जो है टेस्ट जरूर से दे देना, उससे ना आप लोग को पता चलेगा कि कहाँ पे जो है मिस्टेक हो रही है। एंड आप लोग जो है अपनी मिस्टेक को जो एक जगह लिख भी सकते हो, जिससे ना नेक्स्ट रिवीजन में आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे जो है मिस्टेक हो रही है। एंड आप लोग जो है देख लेना अपना स्टडी एनवायरनमेंट, अगर आप लोग को लगे कि घर पे पढ़ाई नहीं हो रही, बहुत सारे स्टूडेंट्स का डिस्ट्रैक्शन वगैरह होता है, फैमिली इश्यू होता है, तो आप लोग ना लाइब्रेरी ज्वाइन कर सकते हो। लेकिन ना अभी आप लोग का स्टडी एनवायरनमेंट अच्छा होना चाहिए कि जिसमें ना आप लोग जो है कंटिन्यूसली पढ़ रहे हो, ऐसा नहीं कि आप लोग जो है बहुत सारा जो है ब्रेक ले रहे हो। एंड देखिए आप लोग ना एक ग्रुप से ना आप लोग के दो सब्जेक्ट ऐसे होने चाहिए कि वो जो है बहुत स्ट्रांग हो, उसमें ना आप लोग का हंड्रेड परसेंट जो है एग्जाम्सन आए, तो वैसे ना आप लोग का टारगेट होना चाहिए। एंड देखिए अभी ना आप लोग जो अपनी हेल्थ के ऊपर फोकस करना है, ऐसा नहीं कि आप लोग जो है कुछ भी जो है खाने पीने लगो। अभी ना देखिए आप लोग को जो है एक्सरसाइज करना है एंड ट्राई करना है। देखिए आप लोग को जो है स्लीप अपनी जो है सेक्रीफाइस नहीं करनी है। एंड देखिए अभी ना आप लोग जो है पॉजिटिव रहना, अभी ना नेगेटिविटी वाले जो है बहुत लोग मिलेंगे, अपने फ्रेंड्स हो गए, रिलेटिव हो गए, तो उनसे ना आप लोग जो है दूर रहना। अभी जो भी कंटेंट भी आप लोग देख रहे हो ना वो भी आप लोग जो है अच्छा देखना, जो भी इन्फॉर्मेशन अभी आप लोग माइंड पे डालोगे ना वो जो है बहुत इम्पैक्ट करता है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग जो है ध्यान रखना। एंड देखिए अभी ना आप लोग को अपना जो है हंड्रेड परसेंट देना है।
आप लोग जो ये सारी जो मेहनत कर रहे हो ना, ये जो है वर्थफुल है। जब आप लोग जो है पास हो जाओगे एंड जब नाम के आगे देखिए सीए लगता है ना, तो वो जो एक अलग ही प्राउड मोमेंट होता है। आप लोग देखिए अपने जो है कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हो अपने नाम के आगे सीए, आप लोग को जो एक अलग ही फीलिंग मिलेगा। बाकी चलिए आप लोग जो है पढ़ते रहना एंड आप लोग के लिए जो है नोट्स वगैरह अभी टेलीग्राम पे मैं अपलोड करता रहूँगा। अभी जो है आईडीटी के मैंने MCQs भी जो है अपलोड किए थे टेलीग्राम पे एंड बाकी भी और सारी जो है सरप्राइज आने वाली है आप लोग के लिए। बाकी आप लोग जो ये चैनल को भी जो है SUBSCRIBE कर लेना। चलिए ऑल द बेस्ट.